कि देचे तुसी चर्चा लाओ किती है जेदे वास्ते मैं फ़ड़ा शुक्राना कर दिया ये भी बोलें सदन में शायद ये पेली बार चर्चा और यूगी इस विशेप ना हाँ क्यों अधिरंजन जी पेली बार चर्चा और यूगी इस विशेप आप बोलते रों आज कल द मैं फ़ड़ा शुक्राना कर दिया कि ओल पार्टी मीट जद होई सी ते ओस टाइं फ़ड़े तो मंग रखी सी कि जद असी बहुत सारी चीजां दी चर्चा कर रहे हैं लेकिन अज हिंदुस्तान चे देश में सबसे जरूरी मुद्दा जो मेरे हिसाब से क्योंकि हम अपनी demographic dividend के बारे में बात करते हैं लेकिन इस demographic dividend में अपने राजिय के और अपने आस पास के राजियों के बारे में जब मैंने बात करी तो उस all party meeting में पता लगा कि ये हालात सभी राजियों में थे तो नशों के साथ हमारी देश की जवानी किस तरफ जा रही है इससे मैं भी चिंते थूँ और मेरा ख्याल सारा सदन को भी चिंते होना चाहिए समय शुरुआत करना चावांगी की ए जड़ा महीना होंदा ए डिसेंबर दा अखीरली महीना ए साथे सिखा वासे एक बहुत ही एहम समा होंदा है क्योंकि जड़ा पीर पगंब्रा दी तर्ती पंजाब गुरुआ दी तर्ती सोने दी तर्ती जिते फसला उगदिया ने ये साड़े शहादत ते बलिदान दा इतिहास ता सबूत इना आनवले दिनाचे मिलदा है सब तो पहले अपा देश दी राजधानी वेचे थे अपा खड़े हां ते अपा कि मैं पूर सकते हैं कि साड़े नौवे गुरू श्री गुरू तेग बहादूर साहब ने चांदनी चौक चे आप दी कुर्बानी दिप्ती सी आप दा सीस कलम करा देता सेगा दुनिया दे ते हास चे एक कलोता मिसाल जथे किसे होरता अर्वनू बचान वास्ते किसे ने अपनी कुर्बानी दिप्ती हुई ए साड़े गुरू तेग बहादूर साहब उस तर तीचे अपा खड़के एस महान कौम दी कुर्बानी दी असी गाल कर रहां ओना दे पुत्तर गुरू गुरू गुबिन सिंग जी महराज जिनादश आज ओना दा गुर्पुर उनप्ती तरीक डुसेंबर नू आऊगा साथ तुसी सोचो नौ साल दी छोटी उमर चे गुरू साहब ने आप दे पिता दी शहादत देखी ते फिर तेरा चौदा इन्य वड़ियां वड़ियां लड़ाईयां जोर ते जबर दे खिलाफ गुरू साहब ने आप दी जिन्दगी चे लड़ी ते अपनी अखा दे सामने पिता दी शहादत दे बाद अपने चारे बेटिया नू शहीद कर देना तर्म परिवर्तन दे खिलाफ जोर ते जबर दे खिलाफ ए मिसाल किते देखा नू मिल दिये किस तर्म चे मिल दिये कि सत साल ते नौ साल दे छोटे छोटे साहब जादे निहां चे चिरे जान लेकिन तर्म ना चछड़द ते गुरू साब नो जद पुछया गया कि चारों साहिबा जादे नो कुर्बान करता ते गुरू साब की केंदे ने चार हुए तक या हुआ जीवत कई हजार मेरे चार चले गए तो क्या हुआ कई हजार जिन्दा रेंगे मेरे चारों के जाने के साथ आज शब्द सड़े गुरुवां दे ए सड़ा इतिहास हैगा अपनी माता नू कुर्बान किता पिता नू कुर्बान करता सारे बच्चे कुर्बान कीते सर रहो जाए एहो जी मिसाल किस तर्म चेहेगी मैंनो मान होंद है कि आप पंजाब दी तर्ती गुरुवां पीरुवां दी तर्ती ते शहादत ते शहीदी जोर ते जबर दे खिलाव लड़ना अपने तर्म चे मान रखना उदे तर्म परिवर्तन जुल्मा दा खिलाव मसलूपां वास्ते करना इसाड़े तर्म ने सानू सिखाया ते सर जे अपा देखिये इतिहास ते फिर मेनू एस गल्दा भी मान है सर कि पावे देश दी अजादी होए ओदे विच भी सब तो वद कुर्बानिया साड़े पंजाबिया ने दिती देख लो काले पानी दा इतिहास फासी जिनने चड़ाए गए कैदा जिना ने कटिया सी फीस् एस साड़े महान सूपे दा एस साड़ा इतिहास हैगा सर नो मान हों दा इस गल्दा सर सर अजादी दे बाद भी देख लो जे अमर्जनसी दी लड़ाई हुई ते ओदे विच मैंनो माने श्रोमनी अकाली दालने पहले दिन तो अखीर ले दिन ता रोग जथा चलता सी साब तो मोर्चा लाया इमर्जनसी दे खिलाफ पहला जथा अस्तार प्रकार सिंग बादल ने लीड की ता अखीर ले दिन ता ही लड़ दे रहे चुके नहीं ए साड़ी पाटी दा ते ए साड़ी कॉम दा ते सर फिर देश दे खिलाफ जद लड़ाईयां हो यां पावे ची दिहास है जै जवान एक बन के दिखाया जै किसान साव नी सो सट चे जड़ देश चे विच पुखमरी हों दी सी खानू पूरा नहीं मिलदा सिगा दूजे देशा तो असी आन लेके अपने लोका दा टिड़ पर दे सिगे ते फिर सर एच छोटा जा पंजाब देश दी ती इन फीस्दी जमीन हैगी डेड़ फीस्दी साड़ी अबादी हैगी लेके नहोजा ग्रीन रेवल्यूशन लेके आए कि पिछले सट साला तो दुनिया दी सेकंड लाजस अबादी दा पेट पर अंदा टेड पर अंदा कम इस कौम ने इस सुबे ने करके दिखाया देश मैंनु मान एस गल्दा की पवे जए ज़वान होई जए किसान होई मिसाल बनके साड़े कौम ने इस सारा कुछ दिखाया हैगा सर आज जिते जेश्ती अजादी होई देश्ती सुरक्षा होई या देश्ता प्रण्दा काम होई हर पक्खो साड़ी पाटी ने साड़े सूब है कि साड़े एस पंजाब दी तर्तिनू पता नी की दी काली निगाह लग गई है पिछले कोच साला तो ते मैं नू कैंच एदे वेच कोई चिजक भी नहीं सर कि 2014 तो जदो तो एक नवी पाटी ने पंजाब चे जन्व लिता साड़े पंजाब चे ओहो जी पंजाब दी तर् गी जड़ा 2014 चे अमन शांती पाई चार एक सांज दी सोच नू अग्गे लेके जड़ा लीडर जड़ा मुख मंत्री पंजाब नू अग्गे लेके जार्या सी हर पको पंजाब तरक्व चे शुरू की ता हर पक्खो हरेक दी सुनवाई होंदी सी ते तरक्वी विकास अमन शान्ती पाई चार एक सांज ले नाज पंजाब अगे वद रिया सेगा हर पैरिमिटर चे पंजाब देश वे चगे सब तो वद नंबर कमा रिया सेगा पावे कृषी होे पावे एजुकेशन होे पावे हैथ हो लेकिन फेरिंगे हो जी पाटी दा जन्व होया 2014 विच पंजाब चे जिस पार्टी ने अज साड़े पंजाब नू 2002 चे पिछले 8 साला चे पंजाब किते सी ते इना 8 साला दे वेच इस पंजाब नू इना पार्टीया ने किते लाके खड़ा करता है आज दिल दुखदा हैगा ते आज डर्वी लगदा है कि जिस तरह आपा चल रहे हैं साड़ा पंजाब के ने पासे जा रहे हैं 2015 चे हो जी चीजा पंजाब चे हुई हैं जेड़ा कोई पंजाबी ना बरदाश्ट कर सकदा सी ते ना करन बारे कदे सोथ सकदा सी ते अफसोस दी गल कदे नश्या दे उत्ते राजनीती कीती गई कदे साड़े गुरु साब दे हमले कीते गए ते सारी पार्टिया ने राल मिलके एक तरक्की वली सरकार नो बदनाम करन वासते एक पंजाब दे बैठी हुई मौजूदा मुखमंत्री नो बदनाम करन वासते सारी पार्टिया ने राल मिलके कोई कसर नहीं छड़ी ते नतीजा की होया पांच साल एकने सर्तप होगी दो-दो मुखमंत्री आए कदे गुटका साथ ते सोहा खा दिया कि असी नशा चार हफ़ते हां चे खतम करदांगे ते चार हफ़ते की पंच साल निकल गए सड़े चार साल एक मुखमंत्री उत्थे बैठके उत्थे चले गया और कुछ नहीं किसे नुं फढ़ सक्या नशा नी खतम करसे आदू जाया और कुछ नीख कर सक्या ते नशे पंजाब ते किते तो किते जड़े नशे वालया नों फढ़ना तरी ए नशे करकर पाई पो चांदा काम की ता पहड़ के दस दिन सर फढ़या सेगा दस दिन पहले राजनी ती खेड़ी मुख मंत्री बदलता डी जी पी बदलते रातो रात सिराफ इना ने सियासी रोटिया से किया लेकिन पंजाब दे बच्चा दा हाल की और जिड़ा रोज कदे केंदे सी हसी किसानी करजा माफ करांगे केड़े किसान दा करजा खुद खुशिया बद दियांगे दुझे पासे करकर नौकरी देन दिये गल कर दे सिगे नौकरी की देनी सी है ना दे रिष्टेदारानों जरूर मिल गई लेकिन किसे नौजवान नोगमा करार दे कर अपने मुकमंत्री ना ने जद बदल आ ते दूझ्या मुकमंत्री आया ते ओ पंजाब नू पता नी किस तरह बेच के चला गया कि ओधे रिष्टेदार देखकर एक दिन जद रेड हुई ता दस करोड रुपे मिले कले तिन मीन्या वास्ते से गा ओ दस मीन्या तो विदेश तो मसा मुड़के होना या है साइना सारे हालातां चे ओस पाटी नू बदराम करके एक होरी पाटी ने एक बदलाव दी राजनीती कहके पंजाब दे उते कब्जा करता थे दस मीन्या चे पंजाब दे की हालात हो गए ने सर आज मैं सिर्फ वानू आही कहना चाहांगी कि पावे मेरी तुसी ना सुनो तु कि फटकार लगाई है तो क्या टिपनिया की है गिये केड़ी टिपनिया की तिया ने पंजाब सरकार दे उते साथ साथे सुबह दा मुख मंतरी छे मीने दस मीने पहले उते बैठे आ हुंदा सेगा I think the whole house knows that the present chief minister of Punjab used to sit in that tonner ते सर मैं थ्वानू challenge कर दिया कि तुसी पिछले स्पीकर तो लेलो जेडी किनी सारी कंप्लेंटा उत्थो आया सी गया होना दे अपनी पार्टी ते दुज्या तो कि साठी सीट बदल दो जेडा मुख मंतरी पार्लमेंट दे वेचर ग्यारा बजे नशे दी हालत ची आंदा सी ओहुन सूबा चला रहा है गा सर सर तुसी लेलों तो उसी भी निनिकार साहते हैं साथ पार्लमेंट की विडियोग्रॉफी चार देन पहले हमने जवानों को उनको नमन किया जिनने अपनी शहादत देती इस पार्लमेंट की सुरक्षा के लिए तो वो हमारे मुख मंत्री जो हैं उन्होंने 멍पी बन के तो पूरे पा लगे हमारे देश के उधर दुश्मन बैठे हुए उनको ची तरह से पता लग जाए कहां से अंदर जाते हैं कहां से बाहर जाते हैं और इसलिए स्मीकर साब ने पूरा सेशन उनको बाहर का रस्ता दिखाए था यह कमिटी बनी थी महताब जी उसके मेंबर थे और पूरा उनक को सुखदे थे किया क्या रहा यह तो हलात है सर सर यह बन गए हमारे बदलाव वले मख मंतरी अब सर मुक मंतरी तो क्या है उसके ऊपर विचारे के यह हिसाब हो गया तो स्टेट क्या हिसाब होगा आप सोचिए दस महीनों में क्या होया साथ दस महीनों में नशों से यह हालत हो गया है कि आज सड़कों के भी लिखा होता है don't drink and don't drive तो यहाँ पर drink करके drive किया यह तो स्टेट को drive कर रहे हैं और केजरीवाल कहते हैं 2019 की election जीतने के लिए उन्होंने अपने माता के सिर की कसम खाई थी कि मैं आज के बाद शराब नहीं हाथ लगाऊंगा क्योंके election जीतनी थी और केजरीवाल कहते हैं बहुत बड़ी कुर्बानी करी है भगवान तपान जी ने इतनी बड़ी कुर्बानी कोई नहीं कर सकता सो सर वो तो कुर्बान हो गए मुख मंतरी बन गए और पिछले दस महीनों में हमारे पंजाब का क्या हल हुआ सर एक national shame से मैं शुरू करना चाहूंगी क्योंकि कुछ ही महीने पहले एक आदा महीना पहला होगा कि बाहर गए जर्मनी में हमारे पंजाब के बारे में चर्चा करने के लिए और चर्चा तो ये होके रहेगे कि लुफ्तेंजा की फ्लाइट से पहली बारी एक मुख मंतरी को अफलोड किया गया सर कभी आपने सुना है इस देश में किसी मुख मंतरी को जहाज से अफलोड किया जाए सर लुफ्तेंजा की फ्लाइट ने अफलोड कर दिया क्योंकि उस नशे के हालत में मुख मंतरी थे कि चड़ नहीं पाए अब सर इधर के हमारे मंतरी जी ने कहा था जो एविएशन मनिस्टर है कि मैं जाच करूंगा तो जाच करके बताओंगा लेकिन वो जाच क्यों दबा दी जरा ये भी वो बता दे और सर उस हालत में इतने अच्छे हालत में वो थे कि उन्होंने का BMW हमारे पंजाब में एक बहुत बड़ी फैक्टरी लगा रही है तो सर अगले दिन BMW ने खंडन कर दिया हम तो कोई फैक्टरी नहीं लगा रहे है तो सर ये ऐसी नैशनल शेम इस हालात में तो आप सोचे करें पर तो नहीं लेकिन एक्सपीरेंस मुख मंत्री और उनकी जो कैबनेट है सा इदर ग्रह मंत्री जी बैठे होए हैं कईयों को जेट प्लास सेक्यूरिटी आजकल तो बहुत इनके पास जा रहे सिरफ इनकी सेक्यूरिटी के लिए यहां के लोग वहां वहां के इधर उ रैंड माइनिंग बंद कर देंगे नशे केजरिवाल कहता था चार हफतों में क्या दस दिनों में डीजी पी का हुकम नामा करके नशे ऐसे खतम हो जाएंगे और विश्टा चार रोग के मैं 35,000 करोर रुपे कमाऊंगा और हर एक औरत को में एक एक हजार रुपया उसको हर महीने का दोंगा सब के जीरो बिल कर दो ऐसी बड़ी-बड़ी बाते करके जैसे इनोंने का नौकरी देंगे कर्जा माफी इसने उससे भी बड़ा जूट मार दिया तो सर देखिए कैसे कॉंग्रेस डिफेंड कर रही आम आदमी बिट्टू हो रोजरा साब आज आम आदमी को डिफेंड करने सा यह समझें यह कौन सी खेल खेली जा रही है बहुत बढ़िया आहां बहुत बढ़िया तो सर ऐसे बड़े-बड़े बाते करके तो इनोंने यह सरकार बातों जो कहते थे कि हम सारा खतम कर देंगे नशा केजवीवाल कहता दस दिन में भगवंतमान कहता तीन महीने में तो साब तीन महीने क्या होए दस महीने क्या होए नहीं सा अभी तो शुरू क्या है में मुद्धे पे तो आने दीजिए साब में मुद्धा पांच में दीजिए साब आज मैं आना चाती हूँ कि पिछले दस महीनों में पंजाब के क्या हलाग पैदा हो गए ह साथ आप सोचिए एक मुखमंत्री एक responsible position पे वो security withdraw करता है और opposition की करता है, singers की करता है, x, y, z, सब की करता है और security withdraw करने के बाद अपने social media में डालता है साथ आप सोचिए, social media में डालके आप उनको encouragement कर रहे हैं कि आओ, अब आप इनको पकड़ो इनकी security साथ, सबसे पहले एक renowned singer पंजाब का सिदू मुखमंत्री ने security withdraw करके सारी दुनिया को बता दिया आप विशे पे बोले हैं सब्सक्राइब हो रही है सब्सक्राइब हो रही है सब्सक्राइब हो रही है जो आपने कभी rocket launcher grenade कभी देखा ली होगा intelligence के दफतर पे जो intelligence ने secure रखना हो उनके दफतर पे पुली स्टेशन पे सर नशों के साथ extorsions के साथ गुंडागरी, लूट इतना सारा बढ़ गया है कि कोई भी सेवनियों सब इधर सुप्रीम कौट ने क्या बोला यह सबसे चिंता की बात तो यह है कि सुप्रीम कौट कह रही है कि पंजाब के नशेस के साथ लिकर और नशे के साथ पंजाब खतम हो रहा है और देश भी खतम हो जाएगा और सर्स इसमें सरकार को फटकार लगाई कि आपने पिछले दो सालों में इनों ने और इनों ने कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी ने 31,000 केस F.I.R. दर्ज कीते हैं और पता चलान कितने पेश किये केवल तीन चलान पेश किये सर्स तो इधर सुप्रीम कोट ने उनको फटकार लगाई है कि इस हिसाब से देश का क्या रह जाए है इससे भी ज़्यादा जो दुख की बात है कि आज हमारा देश जो ड्रग स्मगल किये जाते हैं वो पूरे देश में देश की सुरक्षा भी खत्रे में है आप सोचे कि आमी ने हाई कोट को बोला है कि जो इल्लीगल नजहाज माइनिंग हो रही है उस माइनिंग के कारण देश की सुरक्षा के वी उपर भी खत्रा है सो सर इधर इसके साथ देश की सुरक्चा जे भी घत्रा है आज हमारे लोगों को मारा पीता जा रहा है सर और इतना सारा नशा इन लोग के टाइम में तो सर नजैज लिकर के बारे में क्या कहे इनका अपना मंतरी सिकी सा इनका MP डूलो उस हाउस में मेंबर थे इनके मुक्वंतरी हमरेंदर सिंग को चिठी लिखी कि आपकी पुलीस और लीडर की नेकसस इतना सी बी आई को दीजे बताइए सी बी आई को क्यों नहीं दिया मैं तो मंतरी जी को कौंगी सी बी आ को दे दिये लेकिन सर इन सबसे मैं यहीं कहला चाती हूँ कि गुरू ओ पीरों की जो धरती है आज ऐसे नशों के काबू में आ गई है कि प्रेगनंट लेडीज हो एक घर के दो नौजवान बच्चे हो नूजवान बच्चे हो गर घर तक कोने कोने तक नशा इन्हों ने पकड़ाया बेचाया और अपने मन्त बुक्वांतरी को फेल खरार देके उन्होंने बदला तो इस सरकार ने साच पंजाब का ये हाल हो गया ऐसा कि कोई अपने आपको सुरक्षित महसूस नहीं कर रहा है लोग अपनी हपादत खुद कर रहे हैं आप देखिए एक 20 साल का बच्चा उसके पास उसके माबाब के पास सिर्फ साथ एकड़ की जमीन थी चालीस लाग का उसको एक्स्टोशन का अकॉल आता हूँ विचारे कहां से दे दे बच्चे को मार दिया और हमारे मुखमंतरी कहते हैं कि जिसने इन सब को मारा सिद्वमुसे वाले को मारा वो गैंग्स्टर को अमरीकार कैनेड़न है उसको अरेस्ट कर लिया है और गैंग्स्टर शरयाम जाके उधर मीडिया के सा से जाके देश भर में आमादमी पार्टी और केजरी वाल को चमताने में लगी हुई है मैं बत्मूचना चाहती हूँ कि जो ये कहते थे कि 35,000 क्रोड कर्जा बचा लेंगे तो सब पिछले इन लोग ने तो एक लाग करोड का कर्जा पंजाब के उपर पांच सालों में चड़ा के चले गई दफा होए और इन लोगों ने चार महीनों में इन्हों ने 15,000 करोड का कर्जा चड़ा दिया आप जानते हैं सर जितनी इल्लीगल लेकर है अभी गुजरात सारी जा रहे थी सारी कहड़िया पकड़ी गई पुल्स ने पूछा कॉट ने पूछा कि क्यों वाया यू गइंग सॉफ्ट ऑन दें सर जितनी आड्ज फुल फुल पेज की आड्ज कान्या कुमारी से कश्मीर तक निकलती हैं और सबसे जादे फेस्बुक की आज गुजरात में चलती सी तो ये पंजाब का पैसा ये पंजाब का पैसा लूट के पंजाबियों को नशेडी बना के और सर ये जो नाको जा रही है सब हमारे खेत को चुस तलफ है और आपको पता है नीचे से टनल लगाके ड्रोन्स के रही आम्स फेके जा रहे हैं पंजाब में ड्रग्स फेकी जा रही हैं और सरकार आखे बंद करके बैठी हुए है तो सब पंजाब के हलात ऐसे हो रहे हैं कि लोग अपने पंजाबी जवानी नो खतम करंच है चार साल पहे ने मैं पुछना चांदिया एक नशेडी मुख मंत्री होए निकमी एनादी कैबनेट होए तो सब्सक्राइम कोड़ पूच रही है यू अगॉइंग सफ्ट वाट यू डूइंग सब्सक्राइग करती हूँ कि इसको थोड़ी संजीद्गी से लिया जाए यह बॉर्डर स्टेट खराब हो जाएगा पंजाब टोड़े इस अब बर्निंग वलकेनो स्वोकिंग वलकेनो ऑन दे ब्रिंक ऑफ सिवल वर इफ इस नोट कंट्रोल और गवर्मन्ट इस नोटिंग पंजाब और स्पेंडिं हैं और देश में फैल के हर्याना होए राजिस्तान होए हिमाचल होए महराश्च्रों होए गुजरात में कितनी बड़ी-बड़ी कंसाइंडमंस पखड़ी जा रही है यह पूरे देश को नश्ट करने की जो नाको टेररिजम चल रही है यह सिरा पंजाब के लिए नहीं है देश के लिए है तो वह पाकिस्तान जो उधर बैठा हुआ है यह निकमी सरकार जो पंजाब में बैठी होई है यह नेकसस जो बना हुआ है इससे पंजाब और देश को कैसे बचाया जाएगा